नमस्कार, स्वागत है आपका Bihari news में। मैं हूं आपके साथ अभय विशाल। कौन मारेगा बाजी सेगमेंट में आज हम बात करेंगे Sonpur vidhansabha क्षेत्र के बारे में। Sonpur vidhansabha निर्वाचन क्षेत्र सारण जिला के अंतर्गत आता है। आइए जानते हैं Sonpur vidhansabha क्षेत्र के राजनीतिक इतिहास और मौजूदा हालात के बारे में। वर्ष 2015 में हुए बिहार विधानसभा चुनाव में डॉक्टर रामानुज प्रसाद विधायक हुए थे। रामानुज प्रसाद राजद के टिकट से इस चुनावी मैदान में खड़े हुए थे। वहीं विनय कुमार सिंह भाजपा के टिकट से चुनाव लड़ रहे थे। इस चुनावी दंगल में डॉक्टर रामानुज प्रसाद 86,082 वोट हासिल किए थे। वहीं विनय कुमार सिंह ने इस चुनाव में 49,686 वोट हासिल किया था। वर्ष 2010 में हुए चुनाव परिणाम को देखें तो इस चुनाव में विनय कुमार सिंह विधायक हुए थे। विनय कुमार सिंह भाजपा के टिकट से खड़े हुए थे और उन्होंने अपने निकटतम प्रतिद्वंदी राजद उम्मीदवार और बिहार की पूर्व मुख्यमंत्री राबड़ी देवी को शिकस्त दी थी। वर्ष 2005 के चुनाव नतीजों को देखा जाए तो इस चुनाव में राजद उम्मीदवार रामानुज प्रसाद विधायक हुए थे। इस सीट पर भाजपा की भी दावेदारी रही थी। भाजपा ने अपने उम्मीदवार विनय कुमार सिंह को इस चुनावी मैदान में उतारा था, जिसमें उन्हें शिकस्त झेलनी पड़ी। इस वर्ष अक्टूबर और फरवरी माह में चुनाव हुए थे। दोनों चुनाव में दोनों उम्मीदवारों की वही स्थिति रही। बिहार विधानसभा चुनाव वर्ष 2000 को देखा जाए तो इस वर्ष भाजपा और राजद के बीच सीधी टक्कर थी। इस सीट पर विनय कुमार सिंह भाजपा के टिकट से खड़े हुए थे और उन्होंने अपने निकटतम प्रतिद्वंदी उम्मीदवार राजद के रामानुज प्रसाद को शिकस्त दिया था। Sonpur vidhansabha क्षेत्र में हुए वर्ष 1995 और 1990 की बात की जाए तो इस सीट पर राजकुमार राय का वर्चस्व रहा। वे जेडी के टिकट से चुनाव लड़ रहे थे। वहीं इस सीट पर उनके विपक्ष उम्मीदवार वीरेंद्र नारायण सिंह भी चुनाव में खड़े थे। वे कांग्रेस के टिकट से चुनाव लड़ रहे थे। Sonpur vidhansabha क्षेत्र के विकास कार्य को देखा जाए तो बिजली ग्रिड और विद्युत सब स्टेशन की स्थापना की गई है। पीपरा में शवदाह गृह बना है। स्कूल और दफ्तर के भवन निर्मित किए गए हैं। किसानों के लिए सिंचाई व्यवस्था करवाई गई है। वहीं चुनावी मुद्दों को देखें तो सरकारी नल और ट्यूबवेल चौपट हो गए हैं। बाढ़ यहाँ की अहम समस्या है। विश्व प्रसिद्ध सोनपुर मेला यहीं लगता है। किसानों की समस्या अहम है। जाम से भी लोगों को हर दिन जूझना होता है। क्षेत्र में मूलभूत सुधार की जरूरत है। बिहार विधानसभा चुनाव 2020 की बात करें तो इस वर्ष Sonpur vidhansabha क्षेत्र से राजद ने महागठबंधन की तरफ से रामानुज प्रसाद को ही अपना उम्मीदवार बनाया है। वहीं भाजपा ने भी अपने पुराने प्रत्याशी विनय कुमार सिंह को ही अपना उम्मीदवार बनाया है। कुल मिलाकर देखा जाए तो मुकाबला इन्हीं दोनों नेताओं के बीच होना है। अब देखना दिलचस्प होगा कि कौन इस सीट से बाजी मारने में कामयाब हो पाता है। तो आज के लिए बस इतना ही। बिहार की हर छोटी बड़ी खबरों से रूबरू रहने के लिए देखते रहिए Bihari news. धन्यवाद।